इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, सुपुत्र श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, भरत जैन, पारस जैन।
आप लोगों को कठिनाई और कठोरता में कई बार भेद समझ में नहीं आता होगा। कठोर और कठिन, इन दोनों को हम कई बार एक जैसा मानते हैं, लेकिन बंधुओं, कठोरता अलग वस्तु है और कठिनता अलग वस्तु है। कल हमने कठोर धर्म के विपरीत मार्दव धर्म को समझने का प्रयास किया था और आज कठिनाई के विपरीत सरलता की बात है। कठिन वो वस्तु भी हो सकती है जो कठोर ना हो, और कठोर वो वस्तु भी हो सकती है जो कठिन ना हो। बहुत कोमल हो लेकिन उलझा हुआ हो तो उसको कठिन कहा जाएगा, लेकिन एकदम सीधा हो लेकिन झुकना ना जानता हो तो उसको कठोर कहा जाएगा। एक कठोरता और कठिनता के बीच में फर्क है। सरल बनना और सरल दिखना, इसमें भी अंतर होता है। हमें लगता है कोई भी व्यक्ति अपने घर से जब बाहर निकलता है, सरल दिखने का प्रयास तो खूब कर लेता है, लेकिन कोई भी बनावटी चीज बहुत देर तक स्थायी नहीं हो पाती। घास फूस में छिपा हुआ बंदर कितनी देर तक शांत रह सकता है? कभी आपने देखा? पहली बात तो कोई बंदर घास फूस में ना भी छुपा हो तो भी शांत नहीं बैठ पाता, और यदि बंदर के ऊपर घास फूस डाल दिया हो और बिना आवाज करे, बिना घास फूस को हिलाए वो शांत बैठ जाए, संभव है? बहुत देर तक संभव नहीं। ऐसे ये मानव मन है जी, उछल कूद करता ही रहता है। उछल कूद करे तो कोई बात नहीं, कुछ दौड़ा भागी करे कोई बात नहीं, दौड़ धूप करे कोई बात नहीं, लेकिन जब एक उलझने पैदा करता रहता है तो फिर समस्या लगती है कि इसकी उलझने आई कैसे हैं।
उलझनों का एकमात्र कारण है आडंबर। और आडंबरों को ये मनुष्य छोड़ नहीं पाता, बल्कि कई बार सरल होने का भी आडंबर कर लेता। हाँ, जब आपका कोई सामने से फोटो निकाल रहा हो, सुनना, जितने लोग भी यहां पर सुन रहे होंगे, जितने लोग भी यहां पर सो रहे होंगे, ऊँग रहे होंगे, पता लग जाए कि सामने कैमरा आ गया, बताओ कितने सरल बन जाओगे, कितने जागृत हो जाओगे। अभी तो लगा नहीं, सुनते मात्र ही आप जागृत हो गए। कई लोगों की नींद भग गई। मतलब कैमरा इतना शातिर है कि अच्छे से अच्छे शैतान को शांत बिठा लेता है। ठीक है, इसी का नाम आडंबर है। ये हमारे जीवन में जो कॉम्प्लेक्सेस हैं, जटिलताएं हैं, कठिनाइयां हैं, उलझने हैं, ये दिखावे के कारण ज्यादा है। गुरु महाराज जब दिखावे से अपने आप को बहुत दूर करते चले जाते हैं, तो ऐसे दिखावे से दूर व्यक्ति को देखने के लिए व्यक्ति आंखें टकटकी लगाए इंतजार करता रहता है। दिख जाए एक झलक, वो दिखावे से इतने दूर। एक बार की बात, कौनी जी क्षेत्र नाम सुना है आपने? जबलपुर के पास है कौनी जी क्षेत्र। वहां पर गुरु महाराज प्रवास चल रहा था उनका, और सुबह सुबह जंगल के बाद लौट करके आ रहे थे। अचानक क्या देखते हैं, क्योंकि जहां पर गुरु महाराज रहते हैं वहां पर तो कई लोगों को आसानी से रोजगार भी मिलता रहता है। इतनी पब्लिक आती है तो कोई अपने गन्ने के जूस का ठेला, कोई अपना कैसेट का दुकान, कोई अपने और भी जो भी हैं चीजें, तस्वीरों की दुकान लगाते रहते हैं। तो ऐसी, अब चूंकि स्थान छोटा होता है तो दुकानें ज्यादा होती हैं, तो इस तरफ भी रहती हैं, इस तरफ भी रहती हैं। तो एक दुकान पर तस्वीरें बिकती थी, और तस्वीरें जहां गुरु महाराज होंगे किसकी बिकेंगी आप समझ सकते हो। एकमात्र आकर्षण का केंद्र जो है उसी की तस्वीर अपने घर ले जाने की मंशा हर संसारी प्राणी की होती है। तो बस वहां तस्वीर क्या देखी कि गुरु महाराज हैं और एक सर्प वहां पर आया हुआ है, ऐसे फण फैलाए बैठा हुआ है और आचार्य श्री आशीर्वाद दे रहे हैं। ये तस्वीर गुरु जी की दृष्टि में आ गई। रास्ते में चलते चलते वो तो नीचे निगाह करके जा रहे थे, लेकिन जब रास्ते में ही और बीच में ही सामने तस्वीर की दुकान लगी हो तो सहज भाव है कि दृष्टि पड़ जाना।
दृष्टि पड़ तो गई, कोई सामान्य व्यक्ति होता इस प्रकार का दृश्य और अपना तस्वीर देख करके शायद प्रसन्न भी हो जाता, लेकिन गुरुजी के चेहरे पर इस तस्वीर को देख करके लकीरें आ गई। उस समय तो कुछ नहीं कहा और अपने उपाश्रम में जाकर के विराजमान हो गए। और जैसे ही विराजमान हुए, सुन रहे हो ना आप लोग? हाँ सुनो, सुन रहे हो कि सो रहे हो? हाँ सो रहे हैं, सो भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं। थोड़ा सा अनुकूलता यदि बनाना हो ना सुनने की, तो अपने जितनी भी सुविधाएं हैं उनको छोड़ के बैठ जाओ तो अच्छे से बन जाएगी। नहीं तो टिक करके बैठे हो तो फिर इतनी भक्ति करने के बाद और इतना समय बिताने के बाद नींद के अलावा कुछ नहीं मिलता। हाँ, दुकानदार यदि दुकान पे ग्राहक देख ले तो सारी नींद भग जाती है, लेकिन यहाँ पर उसको कुछ मिलेगा ऐसा लगेगा तब जाके नींद भग पाएगी। सुन रहे हो? पीछे वाले भी सुन रहे, इस तरफ भी सुन रहे, तो सुनो। इतना अच्छा चित्र कि जहां पर हमारे आचरण और हमारी चर्या की वाहवाही हो सकती है, ऐसा चित्र देख करके तो कोई भी व्यक्ति प्रसन्न हो जाएगा। कोई उनने तो कहा नहीं कि ऐसा चित्र बना के तुम लोगों के सामने बेचो। जैसे ही उपाश्रम में पहुंचे, एक मुनि महाराज को बुलाया, बोले सुनो, जब जंगल से लौट रहे थे तो एक दुकान पर एक तस्वीर थी। हाँ, बहुत सी तस्वीरें होती हैं, बहुत सी तो होती हैं, लेकिन एक तस्वीर थी जिसमें एक सर्प के लिए आशीर्वाद दिया जा रहा है। किसके माध्यम से और किसके माध्यम से? अच्छा हाँ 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 समझ गए मुनि महाराज। तो ऐसा कभी हुआ नहीं, ये तस्वीर आई कैसे? सबसे पहले उसको बुला करके ले आओ यहाँ पर। अब तस्वीर वाले को गुरुजी ने संदेश भिजवाया कि गुरुजी याद कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। अरे जो अपने शिष्यों को जल्दी से याद नहीं करते, जो भक्तों पर भी दृष्टि नहीं डालते, वो किसी दुकानदार को बुलाएं, वो भी इसलिए कि तस्वीर बेच रहा है। बड़ा खुश हो गया, शायद हमारे यहाँ की तस्वीर गुरुजी ने देख ली होंगी और शाबाशी देने बुला रहे होंगे कि हाँ बहुत अच्छा बेचते जाओ, अच्छा भला हो जाएगा तुम्हारा। और बुला लिया। बुलाया तो गंभीर मुद्रा में बैठे थे, बड़ा खुश होकर के आया और खुश होकर के आकर के बैठता है, नमोस्तु आचार्य जी। हाँ तस्वीरें बेचते हो? जी जी आपकी कृपा से। और अब तो परिवार भी अच्छे से चलने लग गया है और सब व्यवस्थाएं अच्छी होने लगी, आपका आशीर्वाद ही है। साक्षात मिल रहा तो और बड़ा काम हो जाएगा, तस्वीर से मिलता तो, तो भी इतना काम हो गया। हाँ वो सब ठीक है, वो तस्वीर कहाँ से लेकर आए? कौन सी भगवान? वही जो सर पे बैठा है सामने। नहीं नहीं वो तो तस्वीर हमने बनाई है। नहीं तो ये कहाँ से निकाली आपने, कहाँ खींचा ऐसा तस्वीर? नहीं वो तो आजकल तो कंप्यूटराइज्ड एडिटिंग हो जाती है, उससे कर लिया।
अब गुरुजी और गंभीर स्वर में बोले, पहली बात तो ये मायाचारी और ये बनावटीपना तुम्हारे जीवन में उन्नति नहीं कराएगा। और यदि इस बनावटीपना और मायाचारी के कारण किसी दूसरे के मन में अभिमान आ जाएगा तो उसका भी कबाड़ा करा देगा। इसलिए आइंदा इस प्रकार की तस्वीरें मत बेचना जिसमें किसी की चर्या के अलग ही रूप में एक प्रभाव पड़ने लग जाए और तुम्हारे जीवन से उस चीज को प्रभाव डालने के रूप में एक मायाचारी का दोष लगने लग जाए। वो नतमस्तक तो था ही, और गुरुजी की ऐसी सरलता को देख करके ऐसा भावभूत हुआ कि उनके चरणों में गिर करके कहता है, आइंदा के बाद ये तस्वीरें नहीं बेचूंगा और जितनी भी तस्वीरें होंगी उनको मैं यूं ही व्यवस्थित कर दूंगा। बात समझ में आ रही है? अरे जो सोच लेते कोई बात नहीं, मैंने तो नहीं कहा, मैंने तो नहीं कहा कि तुम इस प्रकार की तस्वीर बनाओ, और कोई यदि बनाना चाहता ही है और उसके माध्यम से प्रभावना करता है धर्म की, तो धर्म की प्रभावना हो रही, मुझे क्या दिक्कत है। ऐसा सोच करके भी वो शांत रह सकते थे, लेकिन गुरुदेव अपने प्रति किसी भी बनावटीपन को, चाहे वो साक्षात हो चाहे वो चित्र में हो, बर्दाश्त नहीं करते। अब आप लोगों को देखना है, आप अपनी फोटो को खिंचाने के लिए फोटोशॉपी, हाँ, जो व्यक्ति जैसा है उससे अच्छा दिखने का प्रयास दिन में कितनी बार करता है। आप लोग सोच लो कितने बार तुम दिन में सरल बन पाते हो, क्योंकि ये तो तुम काउंट नहीं कर पाओ कितने बार तुम कठिन रहते हो। 24 घंटे में कितने मिनटों के लिए तुम सहज हो पाते हो, उतने ही समय के लिए तुम्हारे भीतर आर्जव धर्म की सुगबुगाहट होती है। सुगबुगाहट में और शुरुआत में अंतर होता है। एक खलबली सी मच जाना, लेकिन तुरंत ही हमारे अंदर वो मायाचार का प्रभाव ऐसा है जो अनंतकालीन है, उस पर पानी फेर करके उसको दबा के रख देता है। कितने लोग हैं जब सेल्फी लेते हैं तो अपने आप को पहले थोड़ा सा तैयार कर लेते हैं, थोड़ा सा फाउंडेशन पोत लेते हैं, जिनकी फाउंडेशन नहीं भी है तो वही फाउंडेशन पोतने का प्रयास करते हैं। हाँ, अरे तुम फाउंडेशन बनाओ अपने आचरण से, तुम तो बनाते हो क्रीम पाउडर से, पोत करके फिर लेते हैं फाउंडेशन, और फिर ले लिया तो कोई बात नहीं, जब तक वो वायरल ना हो जाए तब तक चैन से बैठते नहीं। यही वो घास फूस में छिपा हुआ बंदर है जो बहुत देर तक शांत नहीं बैठ सकता। जब तक इस अपने मन रूपी मंदिर को तुम शांत विधाना नहीं छिटकाओगे तब तक आर्जव धर्म तुम्हारे भीतर आ नहीं सकता। जब यहां से प्रवचन सुन के जाते हो और दूसरा बेचारा नहीं आ पाया होगा तो बड़े डींगे हाँकते हो, हम तो सुन के आ गए। अब ये नहीं क्या पूछता सामने वाला तुम गए कितने बजे थे, बताते ऐसे हो जैसे पूरा तीन घंटे से हम ही पूरा धर्म ध्यान करके आ रहे हैं, जबकि तीन मिनट पहले भी आए हो तो वहां पर रौब तुम्हारा ऐसा रहता जैसे तीन घंटे पूरे धर्म ध्यान किया हो। यही तुम्हारी आर्जव के विपरीत कठिनाई है। कई बार हमें लगता है कि हम सहज बन जाएंगे, सरल बन जाएंगे तो लोग हमारी इंसल्ट करेंगे, हमारे जीवन में कुछ इंसल्ट हो जाएगी, इस कारण से भी हम सहज नहीं बन पाते। और बनावटीपन में अपने आप को इतना बुद्धिमान मानते हैं कि इस बुद्धिमानी का दूसरा व्यक्ति कई हर्ष दे भी ना, कोई आपके लिए प्रशंसा करे भी ना, तो भी मानते हैं कि नहीं, हमने तो बुद्धू बना दिया सामने वाले को और अपने आप को बुद्धिमान साबित कर लिया। तुमने बुद्धू बनाया है या बुद्धू साबित हो गए हो, ये तो तुम्हें तब समझ में आएगा जब कठिनाई और सरलता के बीच सही भेद समझ पाओगे। लेकिन कई बार इस कठिनाई को एक विशेष काम को अंजाम देने के लिए भी स्वीकारना पड़ता है कुछ सज्जनों के लिए। ऐसी एक छोटी सी दृष्टांत, <clears throat> एक बहुत सरल व्यक्ति, सुन रहे हो ना? अब आपको ढूंढना है आपके अंदर इस व्यक्ति है कि नहीं। सुन रहे हो कि सो रहे हो? देखो, हम ना ये ना समझे लोग बाहर जो सुन रहे होंगे कि जिंतूर के लोग सुनते सुनते सो भी जाते हैं, तब तुम्हारा को पूछना पड़ता है कि सो रहे हो कि सुन रहे हो। इसमें हम नहीं, हम तो सरल बात बोल रहे हैं। अब बाद में भले ही वो लोग समझ जाएं कि तुम लोग सोते ज्यादा हो कि सुनते ज्यादा हो, लेकिन नहीं, जिंतूर के लोग तो सुनते हैं। जो बाहर सुन रहे होंगे ना, साउंड बॉक्स लगे हैं, उनको उठाने के लिए कई बार पूछ लेते हैं क्यों सुन रहे हो कि सो रहे हो। हाँ, और कल से थोड़ी सी यदि आप प्रवचन पूजा होने के बाद थोड़ी ऐसी प्रतिकूल वातावरण में बैठ जाओ, जहां पर अच्छी ठंडी हवा ना आ रही हो, जहां पर आपको टिकने की व्यवस्था ना हो, तब समझना तुम्हारे भीतर Daslakshan Pravachan मनाने की शुरुआत हुई है। नहीं तो सुविधाओं में ही तुमने तीन सौ पचपन दिन निकाल दिए और सुविधाओं में ही तुमने दस दिन और निकाल दिए। तो बस कई बार सरल व्यक्तियों के लिए भी कुछ कठिनाइयों का सहारा लेना पड़ता है जब उद्देश्य कुछ अलग हो तो। एक बहुत सरल व्यक्ति, इतना सज्जन कि उसकी सज्जनता को कई बार उसके सिर्फ माता पिता नहीं, आसपास के लोग भी दुहाई देते थे। उसने सोचा जिस विद्यालय में वो पढ़ता है उस विद्यालय में कुछ सुविधाओं का अभाव है। उन सुविधाओं के तहत विद्यार्थियों को विद्या अध्ययन करने में कुछ तकलीफ होती है। सोचा कुछ मैं यदि यहाँ पर अनुकूलता बना दूंगा तो विद्यार्थी अच्छे से विद्या अध्ययन कर पाएंगे। हालांकि ये बात अलग है, विद्यार्थी चेत कुतो कुतः सुखम, सुखार्थी चेत कुतो विद्या। कि यदि विद्यार्थी है तो सुख कहाँ हो सकता है, और सुखार्थी है तो उसको विद्या कहाँ मिल सकती है। लेकिन आप दोनों बनना चाहते हैं, विद्यार्थी भी और सुखार्थी, दोनों नहीं बन पाएंगे, ना विद्या मिल पाएगी ना सुख मिल पाएगा। तो बस सोचा कुछ अच्छी सुविधाएं मिल जाएं, अच्छे भोजन पानी की व्यवस्था हो जाए, तो बस कुछ उन्होंने कह दिया मैनेजमेंट के पास जाकर के कि मेरी तरफ से इतना मैं दान करता हूं ताकि सारे विद्यार्थियों को सुख मिल पाए, सुविधाएं मिल पाए। और मैनेजमेंट तो डोनेशन पाकर के बड़ा खुश हो ही जाता है कि और अच्छी बात है, यदि कोई हमारे लिए सुविधा देने के लिए पुण्यार्जक मिल जाए तो क्या दिक्कत है, है ना। जैसे आप लोग के यहाँ भी किसी ने पांडाल बनवा दिया, किसी ने कुछ व्यवस्था करा दी, किसी ने कुछ व्यवस्था करा दी, तो करा दो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अब हमसे यदि कुछ करने की बात कहोगे तो फिर सोचना पड़ेगा। हाँ, चाहे वो मानस्तंभ खिसकवाना हो कोई दिक्कत नहीं, चाहे वो आगे कमरे जो व्यवधान पैदा कर रहे थे, वास्तु व्यवस्था बिगाड़ रहे थे, उसको व्यवस्थित करना हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमसे मत कहना। हाँ, कोई बात नहीं, आपसे कोई कुछ नहीं कहने वाला। और एक चीज और बीच में बात आ गई इसलिए मुझे बोलना पड़ रहा है। ये जो आपके यहाँ मानस्तंभ की बात उस दिन भी कही थी सबके, क्योंकि ट्रस्टी लोग आपके गुरुदेव के पास गए थे, वहां पर से आशीर्वाद लेकर के आए हैं। तो आशीर्वाद लेने के बाद ये हुआ कि जो मानस्तंभ आपके मंदिर के जस्ट सामने है, अब थोड़ा सा मंदिर और मानस्तंभ के बीच में थोड़ा गैप हो पाए तो नए स्थान पर आएगा। तो कुछ लोगों को ये भ्रम हो गया कि अब नया मानस्तंभ बनेगा, नए panchkalyanak होंगे, नया खर्चा होगा, करोड़ों लग जाएंगे। सबसे पहले वो भ्रम में निकाल दूं, क्योंकि सरलता की बात है, उनके जीवन में यदि इस बात को समझ करके वो कठिनाई पैदा हो रही है, उनको मैं निकालना चाहता हूं। कोई बड़ा खर्चा होने वाला नहीं है, स्थान भी व्यवस्थित हो जाएगा। भगवान तो प्रतिष्ठित हैं ही, panchkalyanak तो तब होता है जब नई प्रतिष्ठा करानी हो। भगवान प्रतिष्ठित हैं, वही कि वही भगवान नए मानस्तंभ में विराजमान हो जाएंगे, खर्चे की बात नहीं। और तुम लोग तो एक पाई भी मत देना, गुरु जी का आशीर्वाद है तो देने वाले देवता भी उतर आएंगे, तुम्हें चिंता नहीं करना पड़ेगा। इसलिए बात दिमाग से निकाल देना। हाँ, कल ही सुनने में आया कि अब फिर करोड़ों खर्च होंगे, कितने तो panchkalyanak हो गए यहाँ पर और होंगे, कुछ panchkalyanak नहीं होना। आप तो बस पंच बन करके आ जाना, कल्याण खुद करने की भावना रख लेना, अपने आप प्रतिष्ठा हो जाएगी, कुछ नहीं करना पड़ेगा। को करोड़ों का खर्चा है ही नहीं है, लाखों भी लग जाए तो बहुत बड़ी बात है, आसानी से हो जाएगा। बस अपने मन को सरल बनाते चले जाना और भगवान के चरणों में अर्पण करने वाला बनाते चले जाना। इसलिए मुझे बात याद आ गई, कह दी। तपन तो बात कर रहे थे उन सज्जन महात्मा की, तुमने कुछ दान कर दिया। अब दान कर दिया दान कर तो दिया, घर वालों से पूछा नहीं और दान कर दिया। कई बार होता है, कुछ सज्जन व्यक्ति ऐसे होते हैं, मान लो घर वालों के दान करने की भावना नहीं है तो उनको प्रेरित करने के लिए पहले प्रयास भी करते हैं, और जब प्रेरित करने में प्रयास असफल होते हैं तो अपने तरफ से वो अपनी तरफ से कुछ अपने सुविधा में कटौती करके भी अपना दान किया करते हैं। ऐसे भी सज्जन लोग हर जगह हैं, जिंतूर में भी हैं, लेकिन वो इतने सज्जन हैं कि अपना नाम सामने लाना नहीं चाहते। ये भी उनकी सरलता है। हमें काम से मतलब है, जब हम अपने परिवार के लिए प्रेरित नहीं कर पाए तो मैं अपना नाम क्यों करूं? क्योंकि मेरा नाम तो परिवार से चलता है, और परिवार के लोग यदि इतने अक्खड़ हैं कि वो दान में जल्दी आगे नहीं आना चाहते तो कोई बात नहीं, हम नाम उनका भले ही हो जाए लेकिन गुप्त में होंगे, काम हम करते चले जाएंगे। बहुत कम होते हैं ऐसे लोग। ये आर्जव धर्म आ पाना बहुत कठिन है। बाहर से बहुत कुछ सम्मान मिल जाना, बाहर से बहुत कुछ बनावटी बन जाना, बहुत दिखावटी बन जाना बहुत आसान है, इसमें कुछ करना ही नहीं पड़ता, हर व्यक्ति बन जाता है। लेकिन अंदर से कुछ छूटना और छोड़ने का भाव भी बना लिया है, उसके बाद भी भाव को अंजाम देना, ये बहुत आसान नहीं है। जिंतूर के लोग तो ऐसे नहीं है, बोलते तो हैं लेकिन जमा भी करते हैं। और उत्तम त्याग के दिन तो आपका त्याग कीर्तिमान बनाने वाला है, ऐसा हमें उम्मीद भी है। सही बोल रहे हैं ना हम लोग? क्यों? इस बार का उत्तम त्याग एक अलग मायनों में कीर्तिमान बनाएगा कि नहीं बनाएगा? हाथ उठाओ, कितने लोग बोल रहे हैं ऐसा? आपसे कुछ चाहिए नहीं है, आप तो सिर्फ इतना बता दो कि तुम्हारा समर्थन है कि इस बात के लिए नहीं है। जितने लोगों का समर्थन है वो भाई भले ही वो दें या ना दें, लेकिन जो देंगे उनके लिए अनुमोदना का आज से ही इंतजाम कर लें, क्योंकि अभी उत्तम त्याग के लिए तीन चार दिन और बाकी हैं। आपकी अनुमोदना कहीं उनके भावों को इस प्रकार से तैयार कर सकती है कि आप तो अनुमोदना का पुण्य कमा ही लेंगे और आपकी अनुमोदना से उनका भाव ऊंचाई छूने वाला भी बन जाएगा। बहुत आसान है धर्म को पालना, बहुत आसान है, लेकिन धर्म से दूर रहना भी बहुत आसान बना के रखा है आप लोगों ने। तो उन्होंने कर दिया दान, अब दान कर दिया, क्या करें, घर से पूछा तो था नहीं। तो धीरे धीरे जो उनके लिए पॉकेट मनी मिलती थी, पॉकेट मनी समझते हो ना, जेब खर्च बच्चों को मिलती है, तो पॉकेट मनी में से वो बचाना प्रारंभ कर दिए। जिस चीज के लिए मिलती थी, अच्छा जूस पी लेना, कभी आवश्यकता पड़े रास्ते से जाना पड़े, व्यवधान आ जाए तो कहीं जाकर के अच्छा दूध पी लेना। ऐसा नहीं कि कुछ पाउच खा लेना, वो खा लेना। सज्जन व्यक्तियों की बात कर रहा हूं मैं, हाँ, जिससे शरीर को और मन को दोनों को पोषण मिले, ऐसा कुछ कर लेना। तो कभी अच्छा दूध पी लेना, कभी जूस पी लेना, इसके लिए उनके लिए हर महीने पॉकेट मनी मिलती थी। अब हुआ ऐसा, दान कर दिया, दान कर दिया तो बस पॉकेट मनी में से जूस और दूध बंद, वो दान की राशि चुकाने की शुरुआत हो गई।
लेकिन घर वाले भी यदि सज्जन के माता पिता हैं तो वो भी कुछ ना कुछ तो सज्जन होंगे। ऐसा नहीं है कि हमेशा पूरी पूरी सज्जनता का आरोप सिर्फ किसी एक व्यक्ति पर आता हो। आसपास भी सज्जनता यदि पनपती है तब जाकर के किसी व्यक्ति के अंदर सज्जनता उपजती है। तो बस हुआ ऐसा, दूध पीना बंद हो गया, जूस पीना बंद हो गया, कुछ शरीर को घर में जो दो टाइम भोजन करते उसके अलावा कुछ भी देना सब बंद। क्यों? जो दान बोल दिया है उसको चुकाना है। एक दिन आप छुपाओगे, दो दिन छुपाओगे, एक महीने छुपाओगे, कुछ महीने छुपाओगे, धीरे धीरे आपने इसको देना कम कर दिया है तो शरीर भी अपना प्रभाव बताना प्रारंभ कर देता है। तो जो उनकी मां थी वो समझ गई कुछ गड़बड़ है। ये पहले भी दो ही टाइम घर में खाता था, उसके बाद भी तंदुरुस्त था, अभी भी दो ही टाइम खाता है, लेकिन अलग से जो इसको खाने के लिए मिलता था, कुछ अच्छा पीने के लिए मिलता था, लगता है उसमें कुछ कमी कर रहा होगा। तो बस एक बार जाकर के पूछ लिया जहां पर वो उसको खाने पीने की व्यवस्था की थी, क्यों लाला आता कि नहीं आता? लाला समझते हो? लाला वही नहीं जो ला के लाला के देता है। हाँ, लाला, नाना, दादा, ये बहुत अच्छे शब्द हैं। जो देना ही देना जानता है वो दादा माना जाता है, लेना देना जानता है वो लाला जाना जाता है। और तुम लोग तो ना लेना ना देना वो नाना माने जाते हैं। ना ना कौन से हो अब आप समझ लेना। वैसे आप लोग तो दादा हो, दादा मतलब बड़े भाई, बड़े तभी बनते जब देना सीखें, रोकना और जोड़ना सीखें वो बड़े नहीं बन सकते, समझ रहे हो ना। इसलिए नाना को कभी अपने घर में रखते नहीं, नाने तो पराए घर के होते हैं, दादा अपने घर के होते हैं। आप लोग कौन हो, दादा कि नाना? क्यों महाराज दादा हैं, और हम अच्छे से दिखा देंगे उत्तम त्याग के दिन कि हम दादा हैं कि नाना हैं। सुनो, तो वो समझ गई माँ कि कुछ गड़बड़ है, जाके पूछ लिया, लाला आता कि नहीं आता? अरे वो तो महीनों से नहीं आया। हाँ, इतने में समझ में आ गया कि उसकी तंदुरुस्ती खराब क्यों हो रही है। घर पे जैसी आया, क्यों भैया क्या बात है? नहीं नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं, हमसे ही झूठ बोलना सीख गए तुम। ऐसे एक शब्द बोला तो सज्जनों के लिए एक शब्द बोलना भी पर्याप्त होता है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, सुपुत्र श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, भरत जैन, पारस जैन।